हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप Phone Pe से कितना पैसा भेज सकते हैं। इस वीडियो में आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और पूरा लाइव प्रोसेस भी करके दिखाऊंगा कि कितना पैसा आप भेज सकते हैं PhonePe से। तो फ्रेंड, बहुत सारे भाइयों का कमेंट आया था कि PhonePe से हम कितना पैसा एक बार में भेज सकते हैं या दिन भर में कितना पैसा हम भेज सकते हैं। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले PhonePe एप्लीकेशन को ओपन कर दे रहा हूँ। यहाँ पर मैंने PhonePe एप्लीकेशन को ओपन करके रखा हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस है। तो सबसे पहले यहाँ पे टू MOBILE नंबर इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पे चेक करके दिखा दे रहा हूँ कि किस बैंक से कितना पैसा आप भेज सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैं किसी का भी एक नंबर ले ले रहा हूँ। जैसे मुझे तो सेंड करना नहीं है, केवल आपको दिखाना है। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए ये वाला मैंने नंबर ले लिया, इस पर मैंने क्लिक कर दिया और क्लिक करने के बाद यहाँ पर मान लीजिए मुझे इनको पैसे भेजने हैं। तो यहाँ पर मैं दस हज़ार रुपये अगर डाल दे रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। देख सकते हैं यूनियन बैंक है, यहाँ पर मैं बीस हज़ार डाल रहा हूँ तब भी ये पैसे चले जाएंगे यहाँ पर। तो फ्रेंड, बहुत सारे लोगों का यहाँ पे पैसा तो चला जाता है बीस हज़ार रुपये, लेकिन बीस हज़ार के ऊपर नहीं जाता है। तो फ्रेंड, यहाँ पर मेरा भी बीस हज़ार के ऊपर नहीं जा रहा था, सेंट्रल बैंक से और यूनियन बैंक से चला जा रहा था, लेकिन सेंट्रल बैंक से पैसा बीस हज़ार के ऊपर नहीं जा रहा था। लेकिन इस समय देख सकते हैं यहाँ पे मैं पचास हज़ार रुपये यहाँ पे डाल दे रहा हूँ और यहाँ पे मैं अपना बैंक यहाँ पे सेंट्रल बैंक इंडिया सेलेक्ट कर ले रहा हूँ और कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और देख सकते हैं सेंट्रल बैंक यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया पचास हज़ार रुपये और पे पर मैं जब क्लिक कर दे रहा हूँ तो देख सकते हैं आसानी से यहाँ पे पे करने का ऑप्शन दे दे रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पर कंफर्म हो चुका है, पचास हज़ार रुपये यहाँ पे भेज देगा। उसी तरह से मैं एक लाख रुपये ट्राई कर दे रहा हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे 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 पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे पिन डालने के लिए बोल रहा है कि आप पे कर सकते हैं यहाँ पे। तो फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं आप सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया से एक लाख रुपए तक भेज सकते हैं। और यहाँ पर मैं जैसे मान लीजिए यहाँ पर मैं यूनियन बैंक सेलेक्ट कर रहा हूँ, यूनियन बैंक सेलेक्ट करके पे पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ तो देख सकते हैं आप यूनियन बैंक से भी आप एक लाख रुपये भेज सकते हैं एक बार में। उसी तरह से यहाँ पर मैं एच डी एफ सी यहाँ पे सेलेक्ट कर ले रहा हूँ तो एच डी एफ सी से भी आप एक लाख रुपए आसानी से भेज सकते हैं एक बार में। इसी तरह से यहाँ पर देख सकते हैं Paytm, Paytm पेमेंट बैंक है, कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर रहा हूँ और पे पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो Paytm से भी आप Paytm पेमेंट बैंक से भी एक लाख रुपए यहाँ पे भेज सकते हैं। पहले यहाँ पर अब मेरे सेंट्रल बैंक से केवल बीस हज़ार रुपये ही जा रहा था। तो मेरा अब इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है, अब आप सेंट्रल बैंक से भी आप एक लाख रुपए तक एक बार में ही भेज सकते हैं। तो फ्रेंड अब बात आती है कि आप एक दिन में PhonePe से कितना पैसा भेज सकते हैं। तो फ्रेंड अगर मान लीजिए आप PhonePe से एक लाख रुपए किसी को आप भेज दिए तो उस दिन का लिमिट आपका ख़त्म हो जाएगा, मतलब आपका उस दिन का लिमिट ख़त्म। एक लाख रुपए से ऊपर आप एक दिन में आप पैसा नहीं भेज सकते हैं।
अगर मान लीजिए आप दस हज़ार करके दस लोगों को भेजे हैं एक लाख रुपए, तब भी आपका लिमिट ख़त्म हो जाएगा। और वहीं पर अगर मान लीजिए आपने पाँच पाँच हज़ार करके दस बार में आपको आपने पचास हज़ार किसी को भेज दिया है दस बार, तब भी आपका लिमिट खत्म हो जाएगा। मतलब एक दिन में आप तो आप एक लाख रुपए भेज दीजिए या आप दस ट्रांजैक्शन कीजिए, मतलब दस बार में आपको एक लाख रुपए भेजने हैं। अगर या तो आप एक लाख रुपए भेज दिए एक ही बार में तो आप पे लिमिट लग जाएगा, आप भेज नहीं पाएंगे। और वहीं पर आपने दो दो हज़ार रुपये ही करके दस, दस बार आपने दो दो हज़ार भेज दिया, तब भी आपका लिमिट खत्म हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पर मेरे पास तीन चार ही बैंक अकाउंट थे, मैं सारे बैंकों का नहीं ट्राई करके यहाँ पे दिखा पाऊंगा। अगर आपका एस बी I है या कोई और बैंक है, पी एन बी है, जो भी है, आप एक बार ट्राई करिएगा कि आपके बैंक अकाउंट से कितने रुपए ट्रांसफ़र हो रहे हैं। एक लाख रुपए ट्रांसफ़र हो जा रहे हैं, पचास हज़ार या बीस हज़ार, कितने रुपए ट्रांसफ़र हो रहे हैं। आपका जो भी बैंक अकाउंट है, अगर आपके मान लीजिए पी एन बी है, पी एन बी से भी एक लाख रुपए ट्रांसफ़र हो रहा है, आपके PhonePe से ट्रांसफ़र हो रहा है, तो एक बार ज़रूर आप कमेंट कीजिएगा कि मेरा ए बैंक है और इससे भी एक लाख रुपए आप भेज सकते हैं। आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा ताकि बहुत सारे लोगों का हेल्प भी हो जाएगा, इसमें बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन, सभी लोगों का कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा।
उन है।
क्योंकि मेरे पास सारे बैंक अकाउंट तो है नहीं कि मैं सभी का चेक करके दिखाऊंगा, तीन चार बैंक अकाउंट है मेरे पास, इनका ट्राई करके मैं आपको दिखा दिया हूं कि इन बैंकों से अगर इन बैंकों में से central bank, union, H D F C, Paytm है तो आप एक लाख रुपए तक भेज सकते हैं। तो फ्रेंड I hope कि video आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।